दोस्तो फाइनली हम चलते हैं zcub.nic.in पे और देखते हैं आपका second round का seat allotment result आया है या फिर नहीं आया है तो जैसा कि अभी हमने देखा है कि आपका seat allotment का result आ चुका है तो आपको कैसे चेक करना है इसकी complete details हम इसमें बताने वाले हैं तो देखिए जैसे ही हमने इसको page को open किया वैसे ही आप इसके official website पर पहुंच जाएंगे और जैसे ही आप नीचे scroll करके जाएंगे वैसे ही आपको यहाँ पर seat allotment result of second round यहाँ पर दिखेगा कि link provide कर दिया गया है जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो click करने के बाद कुछ देर search होने के पश्चाद चुकि server अभी down चल लहा है बहुत सारे students अपना result देख रहे हैं तो ऐसे में यह चीज बड़ा धीरे अभी काम करेगी और उसके बाद से आपको ऐसा कुछ official page नजर आएगा जो अभी आपके स कुछ देर wait करते हैं ताकि page open हो जाए फाइनली दोस्तो page open हो चुका है और यहां पर लिखा है UP join entrance exam UPJEE ठीक है यहां पर आपको select करना है counseling board ठीक है उसके बाद से यहां पर अपना roll number enter करना है जो भी आपका roll number है जो भी password है वो आपको डालना है और नीचे का security pin यहां पर enter करक है जैसे ही आप sign in पर click करेंगे आपको पता चल जाएगा कि आपको second round में कोई seat मिली या फिर नहीं मिली यह वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो को अपने दोस्तों में share कर दीजे ताकि उनको भी बता लगे कि seat allotment result second round के लिए announcement हो चुका है और आगे की update के लिए आप